समझकार मैं हूं प्रशान्त और आज मैं बात कर रहा हूं सिंग साब ग्रेट से यानि सनी दियोल क्योंकि इनका नाम वैसे भी मैं अगर कहूं तो इनका नाम है अजे सिंग दियोल तो वैसे भी यह सिंग साहब है और सिंग साहब के साथ मेरी दिन की शुरुआत हो रही है नाश्टे के साथ तो सबसे पहले तो आप देख लेए यही देख लेए कि जो यह धाइकलों का हाथ जो आप लोग हमेशा याद करते हैं और यह जो तगड़ा बदन बॉड़ी इसके बारे में जो आप बात करते हैं तो क्या खाते पीते हैं जो यह बॉड़ी उने बनाई है और जिससे पूरा जो बॉलिवोड है और जो उनके फैंस हैं इनके दिवाने है मेरे सुबस होता है बेसन की रोटी, मक्कन, थोड़ा दही और चट्नी और अबिस की लस्या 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 तो लस्या शुरुआत कर लेते हैं मुझे लग रहा है कि जो पूरा पंजाब है पंजाब वहां से उटके मुंबही में आ गया है और यह लस्या मैं टेस्ट भी करके देख लेता हूँ कि यह लस्या में पंजाब का सौध है या नहीं एकदम ठंडी और बिलकुल जो गाड़े दूद की लस्या होती है वह यही राज है आपकी फिजीक का नहीं राज यह तो खाने का है फिजीक के लिए मैं डौकाण करता कहा हूँ खेलता हूँ और यह वैसे मैं पिजीक उस ढुल से बनाना भी नहीं चाहता आठा prepared मैं enjoy करता हूँ, exercise करता हूँ, enjoy करता हूँ अभी भी आप आरहे हैं टेबल टेनिस कहिल के आरहे है? हां भी माँ खेल कर रहा है तो क्यों आप आपने टेबल टेनिस कहल रहा है? मैं एक घंटा कहलता हूँ देली? आपको अपने वकाउट भी करना जरूर है तब ही आप ऐसे जो बॉडियों मेंटेन कर सकते हैं तो रोज पराठा और मक्षन? डिपेंड करते हैं, इससे भी थोड़ा मौसम बदल रहा है तो आजकल रोटी और मक्षन खाता हूं और अच्छा लगता है, शुरू से यह आदती बनी हुई है नॉर्मल रोटी खाता है और आप जैसे अभी बात कर रहे थे हम बेसन की रोटी यह बाजरे की रोटी यह सब भी पसंद करते हैं नहीं बाजरे की बेसन की रोटी खाता हूं मक्षी की हो थोड़ी मिक्स करके मिक्स करके